हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल किचन टिप्स विदीशा में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे ही होंगे दोस्तो आज फिर मैं किचन से एरलेटिड आपके लिए कुछ बहुत यूसफुल टिप्स लेकर आई हूँ जो कि आपक काम को आसान बनाने में और आपके समय की बचत करने में बहुत ही यूसफुल होंगी चलिए देख लेते हैं यह टिप्स क्या है इस तरीके के हुक्स का इस्तेमाल तो हम सब लोग अपने घर पे करते ही हैं किसी ना किसी चीज को हैंक करने के लिए लेकिन कई बार ऐसा होता ह है कि लाग कोशिश करने के बाद भी काय बर हमारे यह अइस अइसों करते हैं वहां से उतर के गिर जाते हैं और इनके ओपर यह जो ऑड़ी हो geliyor होती है जब हम इसको बाढ हटाके दूसरे टेप लगाना चाहते हैं तो वह इतनी स्टिकी होती है कि मैं आ यह हमारी टेप करते उतर नहीं पाती है यह देखे मैं इसको उतार रही हूँ तो यह हमारी टेप जो है इसके उपर से उतर नहीं पाती है तो उसके लिए बहुत ही आसान आपके लिए हैक लेका ही हूँ जिसकी मदद से आप इसको इजिली उतार सकते हैं तो उसके लिए आप क्या करें आप अपन के बाद यह इजिली निकलाएगा इस बात का ध्यान रखें कि यह प्लास्टिक का है इसके जलने का भी खत्रा बना रहेगा इसलिए आपको इसको बड़ी तेजी से उसके उपर इस तरीके से हिलाना है ताकि यह बस हलका सा इसका उपर का पोशन ही हीट हो पाए चलिए देख लेते हैं अपनी टिप को दोस्तो कई बार ऐसा होता है हम लट का जिस्तिमाल करते हैं तो इस्तिमाल करते करते कई बार यह जलना बंद हो pajamas ओ जाता है खासकर आज कल जैसे मॉश्चयर का मौसम चल रहा है इसके अंडर जो है मॉश्चयर जाने की वज़े से हमारा lighter जलना बंध हो जाता है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं उसके लिए आप lighter को अपने जो gas का burner है उसके ओपर थोड़ी देर के लिए टिका दीजिए इसको आपको तब तब टिकाना है कि जब आपने gas का काम ख़तम कर दिया है सपोर्च जैसे कि आपने कोई दाल य जो इसके अंदर का जो मौश्चर है वो सुख जाएगा और आपका लाइटर फिर से काम करने लगेगा जब भी हम प्रेस का इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा कि इसकी वायर को हम जो है फोल्ड करके रखते हैं तो हमें इसको अच्छी तरीके से बांद के रखना पड़ता है जिसे कि ये बार-बार हमारी तार खुलेना उसके लिए मैं आपको दो मैठेड बताने वाली हूँ इसमें से जो भी आपको असान या अच्छा लगे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं सबसे पहले तो आप इसकी वायर को ले और उसको पूरा अच्छी तरीके से खोल के खोल ले और उसको इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ इस तरीके से इकठा कर ले और इसके बाद आपके पास कोई भी घर पे rubber band पढ़ा हो या आपका ruffle पढ़ा हो कोई भी rubber band जिसका आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं उसका आप सकते हैं तो उसके बाद आप क्या करें आपने rubber band को इसके ऊपर इस तरीके से चड़ाके और फिर इस wire को आप अपने ये जो आपका इसका handle होता है उसके अंदर आप इसको डाल के रख दे ऐसा करने से क्या होगा आपकी wire जो है जब भी आप इसको कहीं भी organize करके रखेंगे तो आपकी wire कभी भी निकलेगी नी चाहे तो आप इसको ऐसे खड़ा करके रखें और चाहे आप इसको इस तरीके से रखें चली friends देख लेते हैं अगली tip को दोस्तों पता ही है आज कल आपको बारिशों का मोसम है तो हमारे घर में एक तो गर्मी है और दूसरा बारिश का मोसम है जिसके कारण अकसर हमारे घर में लाइट चले जाती है और लाइट जाने के बाद हम mostly candles का इस्तेमाल करते हैं तो candles को जलाने के लिए हमें या तो candle holder की जुरूत पड़ती है या हमें कोई ऐसी चीज़ चाहिए होती है जिसके ओपर हम candle जला सकें कई बार तो ऐसा होता है कि हम flat surface पे ही जो है अपने candle को जला लेते हैं जिससे क्या होता है जो candle का जो मोम है वो हमारे जो है surface पे गिर जाता है जिससे की कारण हमें बाद में काफी दिक्कत आती है उसको उतारने के लिए तो उसके लिए मेरी जो tip है आपके लिए काफी useful होने वाली है कि जब भी आप next time पे candle को जलाएं तो उसके लिए क्या करें उसके लिए आप इस तरीके की कोई भी कटोरी ले ले चाहिए तो आप क आपके पास ऐसी कटोरी नहीं है तो आपके पास कोई भी छोटा या बड़ा गिलास होगा उस गिलास का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बाद क्या करें कि आप अपने candle को इसके अंदर इस तरीके से प्लेस कर दें और इसके बाद इसमें डाल दें आप पानी यह देखिए इस सुन्दर सा candle holder बनकर त्यार हो गया हमें किसी भी बजार से पैसे नहीं खर्च करने पड़े candle holder लाने के लिए अब आप इसकी मदद से candle को easily जला सकते हैं अब सबसे बड़ी बात आपके मन में यह आरी होगी कि मैंने इस कटोरी में पानी क्यों डाला है वो मैंने पानी इसलि केंडिल को हम जलाएंगे तो आप देखते हैं कि candle जलाने के बाद यह थोड़ा इसमें से मोम टपकता रहता है तो वह हमारा जो मोम है वह सरफेस पे ना गिर के इसके पानी के अंदर गिरेगा जिससे कि हमारे दो फायदे होंगे एक तो हमें बारबर सफाई नहीं करने पड लेकिन आपने देखा होगा जैसे ही राउंड करते हैं हम जहां भी इसको प्लेस करके रखते हैं यह इस तरीके से खुल जाती है तो इसके लिए मैं बहुत ही बढ़िया है लेकि आई हूं कि आपका यह जो है बेल्ट खुलेगी भी नहीं और बहुत ही इजी तरीके से और हो जाएगी उसके लिए आपने क्या करना है आपने बेल्ट लेनी है और इसके जो एंड वाला पार्ट है इसको आपने इसके नीचे की तरफ को ले जाते हुए इस तरीके से गुमाना है और इसके बाद हम लेंगे इसका ये एंड वाला पार्ट और इसको हम छोटा जितना आपको बनाना है उतना इसको आप राउंड कर दीजिए और इसके बाद हम इस राउंड को आपने इस वाले पार्ट के अंदर इस तरीके से इंटेक्ट करके रख देंगे ये देखिए आपने इस तरीके से रख दी आप अगर आप अपनी बैल्ट को कहीं भी रखेंगे तो य इसे क्या होता है कि हम स्था हमारी माची था जालें दिरtså कोई दिक्कत नहीं सब्सक्राइब तो आज चल रहें दो इसके लिए प्ले करें जब भी माचीस हैμεुए लेकर आइए तो आप इसको यह रखे कोई भी यह टाइट गंटेनर ले लें उसके अंदर आपनी सारी माची सो को डालके कि इस तरीके से आप इसको रखें इसे क्या होगा कि आपके माची से जो है मौश्चर नहीं पकड़ेंगी और जब इसका आप इस्तमाल करना चाहे हैं इस्तमाल भी हो जाएगगो और इस तरीकह से ये ORGANIZE भी रहेग़े चलिए फ्रेंट्स बढ़ते हैं अगली टिप की तरब दोस्तो जब भी हम इस तरीके की स्प्रे बोटल का इस्तिमाल करते हैं तो आपने नूटिस किया होगा जब हमारा स्प्रे खतम होने लगता है और जब हम इसको यूस करते हैं तो इसके अंदर से स्प्रे जो है निकलता नहीं है उसके लिए बहुती यूसफुल टिप में आपको बताने वाली हूँ तो अगर आपके साथ भी ऐसी कंडिशन आती है तो आप क्या करें तो आप क्या करें इसके बोटल का ऊपर से खोल के इसके पाइप को थोड़ा सा तेड़ा कर दें तेड़ा करने के बाद आप देखेंगे कि जब आप स्प्रे करने के लिए बोटल को थोड़ा सा तेड़ा करेंगे तो उसका पाइप जो है मोरने के कारण उसके solution को touch कर पाएगा और इसके बाद आप इसको spray करेंगे तो आपका easily spray हो जाएगा. बढ़ते हैं अपने अगले hack की तरफ. दोस्तो जब भी हम इस तरीके के tape role का इस्तेमाल करते हैं तो आपने mostly देखा होगा कि जब हम tape का use कर लेते हैं और next time जब हम उस tape को use करने लगते हैं तो हमें उसका जो end है वो easily मिलता नहीं है. तो उस समस्या को दूर करने के लिए मेरा ये hack आपके लिए काफी useful होने वाला है. तो उसके लिए आप क्या करें पहले इसके tape के end को आप निकाल लें और निकालने के बाद आप लें एक टोरी में थोड़ा सा तेल और उसके end के ऊपर आप थोड़ा सा तेल जो है वो लगा ऐसा करने से क्या होगा आपका जो end है वो next time जब भी आप इसको बंद करेंगे तो उसका end जो है आपके tape के साथ चिपकेगा नहीं और आपको next time easily मिल जाएगा ये देखिए जैसे कि मैंने तेल जो है इसके ओपर लगा दिया है अब मैं इसके end को tape के ओपर अच्छी तरीके स चिपका रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसका end इसके ओपर बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है क्योंकि oil लगाने से उसका जो की glue जो है खतम हो जाती है और फिर से tape को पकड़ती नहीं है और next time जब भी आप उसको यूज करते हैं तो वो easily निकलाती है चली friends मेरी अगल जब हम वापिस आते हैं तो हमारा umbrella बिल्कुल गीला हो चुका होता है और जब हम उस गीले umbrella को अपने घर के अंदर लेकर आते हैं तो हमारा घर जो है सारा गंदा हो जाता है और सारा गीला हो जाता है तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया टिप होने वाली है आपके लिए कि उसके अंदर आप कोई भी कटोरी या किसी भी बाउल का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आप इसके नीचे के पोशन पर ऐसे रख दें, और उसके बाद जब आप आप अम्रेला लेकर आएं, तो उस अम्रेला को इसके ओपर इस तरीके से टिका दें, उससे क्या होगा इस अम्रेला भी इसके अंदर पड़ी-पड़ी सुख जाएगी, आई होप ये टिप्स आपके लिए काफी यूसफुल रहेंगी, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, तो दोस्तों इसे लाइक कीजिएगा, और मेरे चैनल को भी सस्क्राइब कर दीजिएगा, अगर आप मु वीडियो के साथ, तिल देन टेक केर और बाइ बाइ बाइ